दोस्तों, आपके WhatsApp नंबर पर कोई मैसेज करता है, मैसेज के अंदर लिखा क्या होता है वो भी मोबाइल की स्क्रीन पर शो हो जाता है, मैसेज भी सामने आ जाता है। इस चीज़ से आप सब लोग बहुत तंग होते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आपको WhatsApp के ऊपर मैसेज तो आएगा, मैसेज का नोटिफिकेशन सिर्फ आपको आएगा, मैसेज के अंदर लिखा क्या हुआ है वो शो नहीं होगा, वो किसी को नज़र नहीं आएगा। WhatsApp message के अंदर है क्या वो तभी आपको पता चलेगा जब आप अपना WhatsApp ओपन करेंगे, मैसेज जब खोलेंगे तब आपको पता चलेगा मैसेज के अंदर क्या है। उसके अलावा जब भी आपको मैसेज आएगा तो सिर्फ उसका नोटिफिकेशन आएगा, प्रीव्यू शो नहीं होगा। आप अपना मोबाइल चार्ज पर लगा के रखते हैं या वैसे आप कहीं पर मोबाइल को रख कर सो जाते हैं या वॉशरूम चले जाते हैं, बाद में आपके WhatsApp नंबर पर किसी का मैसेज आता है, आपके मोबाइल के पास अगर कोई भी बैठा होगा तो उसको पता चल जाएगा आपको WhatsApp के ऊपर क्या मैसेज आया और किस बंदे ने किया है। ये जो मैं आपको सेटिंग बताने लगा हूँ इससे यही होगा, आपके WhatsApp नंबर पर किसी का मैसेज तो आएगा लेकिन मैसेज के अंदर लिखा क्या हुआ है वो सामने नहीं आएगा, प्रीव्यू उसका शो नहीं होगा। तो चलें चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर, ये सेटिंग आपने किस तरह करनी है उसका तरीका मैं आपको सिखाता हूँ।
तो दोस्तों, WhatsApp का मैसेज प्रीव्यू आपने किस तरह ऑफ़ करना है, ये आपने दो जगह से ऑफ़ करना है। WhatsApp नॉर्मल पे भी यही ऑप्शंस होती हैं और WhatsApp बिज़नेस पे भी सेम ऑप्शंस होती हैं। तो आपने क्या करना है जी, सबसे पहले WhatsApp को ओपन कर लेना है। WhatsApp ओपन करने के बाद यहाँ पर आपने सबसे ऊपर तीन लाइनों पर क्लिक करना है। तीन लाइनों पर क्लिक करने के बाद इधर आपने सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करना है। सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी ऑप्शंस देखने को मिलेंगी। तो ये जो ऑप्शन आपको नज़र आ रही है नोटिफिकेशंस वाली, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ये वाली ऑप्शन नज़र आएगी यूज़ हाई प्रीऑरिटी नोटिफिकेशंस की। इसके नीचे आपको लिखा हुआ भी नज़र आ रहा है show preview of notifications at the top of the screen. तो इस ऑप्शन को आपने ऑफ़ कर देना है। ये ऑप्शन ऑफ़ करने के बाद एक जगह पर ये ऑप्शन और भी मौजूद है, वो कहाँ पर है, आपने थोड़ा सा नीचे आना है। थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर सेम ये वाली ऑप्शन दोबारा है। तो आपने क्या करना है जी, इसके ऊपर भी आपने क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन इधर से भी ऑफ़ हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों अगर आप ये वाली ऑप्शन को ऑफ़ कर देते हैं अपने WhatsApp पे जाके, तो आपको WhatsApp के ऊपर जब भी मैसेज आएगा तो उसका प्रीव्यू शो नहीं होगा, सिर्फ मैसेज का नोटिफिकेशन ही आएगा। तो ये बड़े ही काम की सेटिंग है, इसको अभी अपना WhatsApp ओपन करके कर लें।
तो जी हाँ दोस्तों, ये तो थी आज की वीडियो। I hope आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में मैंने जो आपको सिखाया वो तरीका आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अपनी दुआओं में याद रखें। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं फिर किसी अच्छी सी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।